नमस्कार दोस्तों, आपके सामने है paypoint India का रिटेलर पोर्टल। तो रिटेलर पोर्टल में आप बहुत सारे सर्विसेज में काम कर सकते हो। यहाँ पर ऊपर में देखिए सर्विस ऑप्शन है, तो यहाँ पर मैं क्लिक करूंगा और आप यहाँ से देख सकते हो क्या क्या सर्विस इस पोर्टल में है। ई रिचार्ज, रिचार्ज में mobile recharge, DTH, cable, FASTag, OTT और भी बहुत सारा है। उसके नीचे है इंश्योरेंस में आप काम कर सकते हो, उसके बाद Bill Payments में आप काम कर सकते हो, उसके बाद बुकिंग में rail booking, flight booking, hotel booking, bus booking, इसमें काम कर सकते हो। ऑनलाइन शॉपिंग, अमेजोन स्टोर में काम कर सकते हो। Financial service, pay points card, prepaid card होता है, लोन सर्विस में काम कर सकते हो, डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हो, डिजिटल गोल्ड बाई कर सकते हो, फास्टैग बाई कर सकते हो, मनी ट्रांसफर कर सकते हो और भी बहुत सारे ऐसे सर्विसेज है जिस पर आप काम कर सकते हो। दोस्तों, paypoint India का पोर्टल बहुत ही अच्छा पोर्टल है और यहाँ पर सर्विसेज भी बहुत ही अच्छा है। paypoint India एक ट्रस्टेड कंपनी है और ये कंपनी RBI अप्रूव भी है। और दोस्तों, pay point India company State Bank of India और बैंक ऑफ बड़ौदा की सीएसपी भी प्रोवाइड करते हैं। तो सीएसपी भाई लेने के लिए पोर्टल में काम करना होगा। अगर आप इस पोर्टल में अच्छे से काम करते हो, अच्छा खासा ट्रांजैक्शन कर पाते हो, तभी आपको सीएसपी मिलेगा, नहीं तो नहीं मिलेगा। ये बात आप क्लियर कर लीजिए। अभी मैं आपको paypoint की जो आधार एटीएम है, मतलब AEPS service, Aadhaar enable payment system, Aadhaar card के माध्यम से पैसे विड्रॉल, डिपॉजिट, बैलेंस इंक्वायरी, ये सब काम आप कर सकते हो। तो वो मैं आपको करके दिखाऊंगा। तो मैं AEPS सर्विस में आ चुका हूं। अभी देखिए मैं चैनल वन में सिलेक्ट करूंगा तो यहाँ पर देखिए बहुत सारी ऑप्शन है, mini statement, withdrawal, deposit, balance inquiry. बहुत सारे लोग बोलेंगे कि भाई डिपॉजिट तो नहीं होता है AEPS में, तो मैं आपको बताना चाहता हूँ paypoint India के जो AEPS पोर्टल है इसमें आप डिपॉजिट भी कर सकते हो, लेकिन सारे बैंकों में डिपॉजिट नहीं कर सकते हो, सिर्फ आईसीआईसीआई बैंक में डिपॉजिट कर सकते हो। तो आपके सामने मैं दिखा दिया, देखिए डिपॉजिट में सिलेक्ट किया, सिर्फ आईसीआईसीआई बैंक आया, दूसरा बैंक नहीं आया। तो विड्रॉल आप सारे बैंक का कर सकते हो। यहाँ पर मैं आपको दिखा दूं, यहाँ पर बहुत सारे बैंक हैं। मिनी स्टेट चेक आप सारे बैंक में कर सकते हो और बैलेंस इंक्वायरी भी सारे बैंक में कर सकते हो। तो सिंपल सी मैं आपको यहाँ पर मिनी स्टेटमेंट चेक करके आप लोगों को दिखाऊंगा। तो यहाँ पर चैनल वन में सिलेक्ट करूंगा और मिनी स्टेटमेंट तो सिलेक्ट किया हुआ है। तो अभी मैं एक बैंक सिलेक्ट करूंगा, स्टेट बैंक ऑफ India. उसके बाद सर्विस टाइप आधार या वर्चुअल आईडी, कोई भी एक से आप यहाँ पर ट्रांजेक्शन कर सकते हो। मैं आधार नंबर दूंगा, तो यहाँ पर मेरा आधार नंबर मैं दे देता हूँ। तो आधार नंबर दे दिया। उसके बाद डिवाइस, डिवाइस ऑटोमेटिकली सिलेक्ट हुआ है। उसके बाद कैप्चर, तो अभी कैप्चर में क्लिक करूंगा और अभी फिंगर दूंगा। तो फिंगर भी देखिए स्कैन सक्सेसफुली हो गया। तो अभी नीचे देखिए एक ऑप्शन है सेंड मिनी स्टेटमेंट रिपोर्ट, तो यहाँ पर हम क्लिक करेंगे। तो उससे पहले यहाँ पर जो फ्लैश मैसेज आया है तो इसको क्लोज कर देंगे। अभी सेंड मिनी स्टेटमेंट रिक्वेस्ट यहाँ पर क्लिक करेंगे। करते ही देखिए तुरंत मिनी स्टेटमेंट आ गया है। अभी यहाँ पर देखिए प्रिंट रिसीव ऑप्शन आया है तो यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने ऐसी प्रिंट आ जाएगा। तो यहाँ से आप प्रिंट आउट करके कस्टमर को दे सकते हो। दोस्तों, आपको अगर पे पॉइंट इंडिया के पोर्टल पसंद आई है और आप पे पॉइंट इंडिया का रिटेलर या डिस्ट्रीब्यूटर बनना चाहते हो तो इजीली हमसे कांटेक्ट कर सकते हो। हम आपको आसानी से पे पॉइंट इंडिया का रिटेलर आईडी या डिस्ट्रीब्यूटर आईडी दोनों ही प्रोवाइड कर सकते हैं। तो आप हमसे अगर कांटेक्ट करेंगे तो आपको हम retailer ID free of cost देंगे, लेकिन डिस्ट्रीब्यूटर आईडी के लिए कुछ ना कुछ चार्ज आपको प्रोवाइड करना पड़ेगा। तो आप हमें कांटेक्ट कीजिए, तभी हम आपको बता पाएंगे। तो आपको अगर लेना है तो जल्दी से हमें कांटेक्ट कीजिए।